हेलो फ्रेंड्स तो कैसे हैं आप सब? आज हम MP-PAT की काउंसलिंग की ओवरऑल प्रोसेस के बारे में डिस्कस करेंगे कि कौन से कौन से स्टेप्स होते हैं, कि क्या क्या होते हैं स्टेप्स और हमारे एक एक स्टेप्स में क्या क्या मतलब इंपॉर्टेंट चीज़ें जो हमें गौर करनी है या ध्यान देनी है। तो हम अपनी पूरी काउंसलिंग की प्रोसेस को अच्छे से डिस्कस करेंगे। गाइज अगर आपने इससे पहले कभी भी कोई भी काउंसलिंग अटेंड नहीं की, आपका फर्स्ट टाइम भी है तो भी आप परेशान नहीं हो, I am with you. And ये वीडियो देखने के बाद आपको कोई, मुझे नहीं लगता कि आखिरी तक आप पूरे एंड तक देख लेंगे तो आपको कोई भी डाउट बचेगा काउंसलिंग से related. And still if you have something then आप कमेंट सेक्शन में पूछिए, मैं ज़रूर उसका रिप्लाई करती हूँ। सो गाइस हम आज कौन से टॉपिक में डिस्कस करेंगे? हमारे काउंसलिंग की कितनी प्रोसेस है, हमको कौन सी प्रोसेस में क्या क्या करना है, किस चीज़ का ध्यान देना है, किस चीज़ हम, कौन सी चीज़ हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, कौन सी प्रोसेस पे हमको गलती नहीं करनी है, चाहे कुछ भी हो जाए। सो गाइस अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो एग्रीकल्चर अमेज्ड विद अक्षता को अभी सब्सक्राइब कर लें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी करें। हमारी काउंसलिंग की प्रोसेस ना सिक्स फेजेस में होती है या छः स्टेप्स में होती है, छः चरणों में। पहला हमारा फर्स्ट रहता है ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन, हमको अपना ऑनलाइन पंजीयन कराना पड़ता है। फिर हम आ, उसका क्रम चयन करते हैं, मतलब उसका हमको जो भी अपने कॉलेजेस चाहिए लिस्ट, उसको डिस्कस करते हैं। उसका फिर मतलब हम वो उसको ओवरऑल चॉइस फिलिंग बोलेंगे, उसको चॉइस फिलिंग करते हैं। फिर उसका उसकी ऑनलाइन पेमेंट फ़ी कर देते हैं, उसको पोर्टल फ़ी भी बोलते हैं। तो ये हमारी दूसरी प्रोसेस हो, दूसरी स्टेप हो जाएगी। तीसरे स्टेप में हमको कोई भी अपने नियरेस्ट कॉलेज रहता है वहाँ पर जाके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराना पड़ता है, अपने सारे दस्तावेजों का सत्यापन बोलते हैं इसको। फोर्थ अपना स्टेप है ऑनलाइन अलॉटमेंट होगा, आपको मैसेज आता है या ईमेल आता है आपको कौन सा कॉलेज अलॉट हुआ है, तो आपको वो अलॉटमेंट चेक करना होता है उसकी वेबसाइट में जाकर। क्रिस्प की आ, मतलब अभी आपको आगे बताऊंगी मैं कौन सी कौन सी वेबसाइट से आपकी सारी प्रोसेसेस कर सकते हैं। फिफ्थ आपका स्टेप रहेगा कि आपको online part payment of counselling fee, मतलब ऑनलाइन आंशिक शिक्षण काउंसलिंग का भुगतान करना पड़ेगा। एक फ़ी, पार्शियल फीस रहती है, उसको भुगतान करना, उसकी भी रिसिप्ट मिलती है आपको, वो भी संभाल कर रखना है। मैंने आप पिछली वीडियो में भी बताया था इसे, आप उसको संभाल कर रखेंगे। और वो वाली वीडियो की लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख दे दूंगी, अगर आपने अभी तक नहीं देखी तो उसको देख लीजिएगा, वो भी इंपॉर्टेंट है काउंसलिंग से रिलेटेड डॉक्यूमेंट्स के बारे में उसमें मैंने डिस्कस किया है। सिक्स्थ स्टेप है आपका आवंटित संस्था में उपस्थित एवं प्रवेश। वहाँ पर आपको जाना है, अपनी उपस्थिति दर्ज करानी है, उसमें आप जब आप जो भी कॉलेज आपको अलॉट हुआ है उसमें जाना है और वहाँ पर एडमिशन लेना है। पहली प्रोसेस रहेगी आपके ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन आपकी कौन सी कौन सी वेबसाइट से होता है? ये R W W W dot R V S K V V dot net, W W W dot J N K V V dot O R G, या फिर आपकी क्रिस्प ऑनलाइन की होती है website W W dot crisp online services dot com. इन तीन वेबसाइट्स में आपकी कौन, कौन सी प्रोसेस हो जाती है? काउंसलिंग की, पंजीयन की, रजिस्ट्रेशन कराने की प्रोसेस हो जाती है। रजिस्ट्रेशन कराने के में कौन से कौन से स्टेप्स होते हैं? आपको सफल सफलतापूर्वक पंजीयन उपरांत अभ्यर्थी को आईडी एवं पासवर्ड एसएमएस ईमेल के द्वारा प्राप्त होता है। अगली बार अभ्यर्थी अपने आईडी एवं पासवर्ड का उपयोग कर इसे लॉगिन कर सकते हैं। तो आपको इसे संभाल कर रखना है आईडी पासवर्ड को अपने। सभी अभ्यर्थी सुनिश्चित कर ले कि काउंसलिंग की प्रक्रिया के लिए पासवर्ड सुरक्षित व गोपनीय रखें ताकि समय आने पर आवश्यकता अनुसार उसे उसका उपयोग करने में परेशानी ना हो। अभ्यर्थी को यह सुविधा भी रहेगी कि अपना पासवर्ड वो बदल सकता है, जैसे आप कभी भूल भी जाते हैं तो फॉरगेट पासवर्ड करके आप उसको रिसेट कर सकते हैं। ये आपके लिए छोटी छोटी सी बात भी इसको अच्छे से डीपली इसमें डिस्कस की गई है। सेकेंड है आपको, सेकेंड आपका स्टेप रहेगा ऑनलाइन आपको चॉइस फिलिंग करना है, उसका प्रेफरेंस सेलेक्ट करके बाद में पोर्टल फी करना है। और आपको जो इसमें पूरे में यही समझाया गया और आपको यही चीज़ पे ध्यान देना है कि आपको जो भी कॉलेज चाहिए वो आप अपना ये पेमेंट जो करते हैं पोर्टल फ़ी, उसको करने से, पेमेंट करने से पहले आप अपना जो कॉलेज चाहिए उसको अच्छे से लिस्ट सेट करके आ, कर लीजिएगा सिलेक्ट बाद में, क्योंकि पेमेंट पोर्टल पे पेमेंट करने के बाद कुछ भी चेंज नहीं होता है, जो होगा आपका पेमेंट करने से पहले ही होगा। सो आप ध्यान से एकदम करें। और मैंने एक और वीडियो बनाई है टॉप रैंकिंग कॉलेज के लिस्ट में, आप उस लिस्ट को देखकर भी अपना चॉइस फिलिंग कर सकते हैं कि कौन सा रैंक, कौन सा कॉलेज टॉप रैंकिंग में आता है, उसकी भी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। सो गाइस आप ये स्टेप को बहुत ध्यान रखें, आप आपकी क्योंकि जो फीस हो जाएगी वो नॉन रिफंडेबल रहती है और आपको चॉइस फिलिंग बहुत ध्यान से करनी है। पैसे देने से पहले आपको अपना सही से ऑर्डर चेक कर लेना कि हमको यही ऑर्डर में आपको कॉलेज भरना था या नहीं, ठीक है। नेक्स्ट is आपको डॉक्यू दस्तावेजों का सत्यापन कराने के लिए आपके नियरेस्ट कॉलेज में जाना है। आपके मतलब निकटतम जितने भी जो भी कोई भी कॉलेज होगा आपको वहाँ जाकर आपको मतलब एक अंतिम तिथि दी जाती है, उससे पूर्व आपके मूल दस्तावेज जो आपको यहाँ पे दिए गए हैं उसको ले जाके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाना रहता है। उसमें कौन से पीएटी की अंक सूची, इसका ही मैंने वीडियो बनाया हुआ है, आप देख लीजिएगा, मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दूंगी। पीएटी की अंक सूची जो भी आपकी आई है मार्कशीट, वो दसवीं की अंक सूची, बारहवीं की अंक सूची, जाति प्रमाण पत्र अगर आप जनरल नहीं है, बाकी ओबीसी एससी एसटी है तो आपके जाति प्रमाण पत्र लगेगा। आय प्रमाण पत्र अगर आपका हो, बीपीएल में ना हो तो आपका आय प्रमाण पत्र, मध्य प्रदेश के मूल मूल निवासी प्रमाण पत्र लगेगा। कार्यरत कृषि प्रमाण पत्र, अगर आप कृषि वाली सीट लेते हैं और उससे मतलब अपने कोटा यूज़ कर रहे हैं तो आपको कृषि प्रमाण पत्र लगेगा। आपने अगर एक साल का गैप या दो साल का गैप लिया है तो आपको गैप गैप एफिडेविट लगता है। और ऑनलाइन आवेदन का प्रिंट आउट जो आपने आवेदन किया था उसका, और शुल्क भुगतान जो मैंने बताया था कि आपको उसकी रिसिप्ट रखनी है ध्यान से, वही रिसिप्ट आपको लगेगी। तो ये सारे आपको डॉक्यूमेंट्स क्या करने हैं, वहाँ पे जाके वेरीफाई करवाने हैं और फिर वो आपको एक वेरीफ आपके मतलब आप एलिजिबल होकर के एक रिसिप्ट देंगे, वो भी रसीद देंगे, तो आपको उसको संभाल कर रखनी है। कहाँ कब तक, जब तक आपको कॉलेज अलॉट होके आप उसमें एडमिशन ना ले लें तब तक तो आपको एटलीस्ट संभाल के उसको रखनी है। ये आपकी एलिजिबिलिटी को दर्शाएगा कि आप एलिजिबल हैं, डॉक्यूमेंट आपके वेरीफाई हो गए हैं। ये आपके कृषि महाविद्यालय ग्वालियर, इंदौर, सीहोर, खंडवा, जबलपुर, रीवा, टीकमगढ़, गंज बसौड़ा, वारासिवनी, बालाघाट में पवारखेड़ा, होशंगाबाद, आंचलिक कृषि अनुसंधान केंद्र सागर, ये सारे आपके कृषि महाविद्यालय हैं। उद्यानिकी के भी हैं मंदसौर में, सागर में और ये चंदगांव छिंदवाड़ा में, चंदनगांव छिंदवाड़ा में। कृषि अभियंत्रिकी बीटेक करने के लिए एक जबलपुर में है और कृषि अनुसंधान केंद्र सागर में। अब फोर्थ आपका प्रोसेस आ जाता है, ऑनलाइन अलॉटमेंट होता है आपको फोर्थ स्टेप में। आपको ऑनलाइन बताया जाता है, आपका कॉलेज अलॉट किया जाता है। आपके अंकों अभ्यर्थी द्वारा भरी गई प्राथमिकता क्रम पीएटी के प्रवेश नियमों के नियमों के आधार पर कॉमन मेरिट के अनुसार निर्धारित समय सारणी के अनुसार आवंटन किया जाएगा तथा आवंटित महाविद्यालय पाठ्यक्रम का उल्लेख आवंटन पत्र में होगा, जिसका प्रिंटआउट अभ्यर्थी अपने लॉगिन आईडी पासवर्ड डालकर प्राप्त कर लेंगे। इसलिए मैंने आपको कहा था उस प्रोसेस में, उस स्टेप में फर्स्ट वाली कि आपको रजिस्ट्रेशन करते टाइम अपना आईडी पासवर्ड संभाल के याद करके रखना है। आपका फिफ्थ प्रोसेस होगा ऑनलाइन आंशिक शिक्षण काउंसलिंग शुल्क का भुगतान करना। ऑनलाइन पार्शियल पेमेंट का आपको अपनी फ़ी, काउंसलिंग फ़ी भरनी होती है, ये आपकी पाँच हज़ार तक रहती है, ये आपको भरना ही है। मतलब जैसे ही आपका कॉलेज अलॉट होता है उसके बाद मतलब इसका डालने से ये मतलब रहता है कि आप अपनी वो सीट बुक कर रहे हैं, आप वो सीट में जा रहे हैं, ये आपको मतलब एक तरीके से प्रूफ करने के लिए आपको ये सब देना पड़ता है। आवंटन के पश्चात विद्यार्थी को लॉगिन आईडी पासवर्ड का उपयोग करके पोर्टल के माध्यम से आंशिक शिक्षण काउंसलिंग पाँच हज़ार रुपये का भुगतान करना होता है। सफलतापूर्वक भुगतान करने के बाद रिसिप्ट होगी और इस रिसिप्ट को भी संभाल कर रखना है। अभ्यर्थी इस रिसिप्ट को संभाल कर अब पास रखें और तथा आवंटित संस्था में प्रवेश के समय प्रस्तुत करेंगे। ज़रूरत पड़ती है आप जब जो भी अलॉटेड कॉलेज में जाते हो इस रिसिप्ट की, तो आपको इसको संभाल के रखना है। देखिए इसको हाईलाइट भी किया गया है, सो इट्स इंपॉर्टेंट, आप संभाल के रखेंगे। सिक्स स्टेप होगा आपका आवंटित संस्था में उपस्थिति एवं प्रवेश। अभ्यर्थी प्रवेश लेने हेतु आवंटित संस्था में आवंटन पत्र, काउंसलिंग शुल्क भुगतान की पावती तथा अपने समस्त मूल प्रमाण पत्र एवं आवश्यक शुल्क के साथ उपस्थित होंगे। अभ्यर्थी अपने मूल दस्तावेजों के साथ के नियत दिनांक पर जमा करेंगे तथा आवश्यक प्रमाण पत्र महाविद्यालय से प्राप्त कर लेंगे। उसका उपरांत शेष आवश्यक शुल्क का भुगतान करने में बाद शुल्क पावती की एक छाया प्रति में जमा करेंगे तथा एक प्रति अपने पास रखेंगे। मतलब एक आपको वहाँ पे जमा कर देना है उसकी फोटोकॉपी और एक अपने पास रखना है ताकि आपके पास आगे भी जाके इसका प्रूफ रहे, ठीक है। शुल्क जमा कराने के बाद भी अगर अभ्यर्थी मतलब स्टूडेंट को अपनी चाही गई सीट नहीं मिली है तो महाविद्यालय आवंटित न होने की स्थिति में वह आवंटित महाविद्यालय में अपग्रेडेशन के लिए चयन के लिए आवेदन कर सकता है। वो अभी भी अपग्रेडेशन के लिए अप्लाई कर सकता है। इसमें अपग्रेडेशन का विकल्प चयन करने वाले छात्र को एक सिस्टम जनरेटेड पत्र प्राप्त होता है, जिसकी एक प्रति अभ्यर्थी को मिलेगी तथा दूसरी प्रति आवंटित महाविद्यालय जहां छात्र ने उपस्थिति दर्ज कराई है वहां पर जमा कर ली जाती है, ठीक है। अभ्यर्थी से मूल दस्तावेज न लेकर उनकी रंगीन फोटोकॉपी जमा कराई जाती है। मतलब आपके ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स नहीं रखते वो लोग, वो आप लोग के फोटोकॉपी वाले डॉक्यूमेंट्स को रखते हैं, ठीक है, कलर्ड।
अभ्यर्थी का अपग्रेडेशन होने पर नए आवंटित महाविद्यालय में प्रवेश हेतु तीन दस्तावेजों की जरूरत पड़ती है कि कौन से तीन दस्तावेज है। आवश्यक शुल्क के भुगतान की पावती, नए महाविद्यालय में मूल दस्तावेज जमा कराए जो आपने ओरिजिनल वाले रखे थे अब उसको यहाँ पर जमा कराने हैं, और अपग्रेडेशन सिस्टम पत्र जो आपको जारी किया गया था उसको भी आपको वहाँ पे जमा कराने हैं, ठीक है। तो ये आपको ज़रूरत पड़ेगी। अपग्रेडेशन का विकल्प प्रवेश प्रक्रिया के प्रथम एवं द्वितीय चक्र में ही उपलब्ध रहेगा। संपूर्ण प्रवेश प्रक्रिया के समाप्ति के बाद अपग्रेडेड विद्यार्थी द्वारा पूर्व आवंटित महाविद्यालयों की जमा की गई शुल्क राशि एवं मूल दस्तावेजों का स्थान हस्तांतरण अंतिम रूप से आवंटित महाविद्यालय में किया जाएगा। यदि अपग्रेडेशन अपग्रेडेशन के विकल्प का चयन के करने के बाद अभ्यर्थी को उसके द्वारा चाहा गया महाविद्यालय नहीं मिल पाता है तो उसके प्रवेश, प्रथम प्रवेश आवंटित कॉलेज में ही रहेगा तथा उसे पुनः उस महाविद्यालय रिपोर्ट करने की आवश्यकता नहीं होगी, ठीक है। इसका मतलब क्या है, जैसे आपको अगर जो आपने अभी अपग्रेडेशन के लिए अप्लाई किया था, आपको जो कॉलेज चाहिए था वो नहीं मिला, तो आपको जो पहले कॉलेज आपने ले चुके थे वहाँ पे ही आपकी सीट फिक्स रहेगी। आपको आ, मतलब दूसरा कॉलेज नहीं भी मिला तो आपका ऐसा नहीं कि यहाँ की सीट चलेगी, आपकी सीट वहाँ की फिक्स रहेगी, ठीक है guys. So this was our video and I hope आपको सारे डाउट्स, आपके सारे पॉइंट्स क्लियर हो गए होंगे। और अभी भी जो अगर आपको इसमें से कुछ भी समझ नहीं आया या कुछ आपको डाउटी लग रहा है तो आप प्लीज़ कमेंट सेक्शन में से पूछ लीजिए। Thank you guys, bye bye, and please like, share and subscribe my channel. Really I am working hard for you guys, so please help me and support me. Thank you guys, bye bye.